नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त संचित, स्वागत करता हूं KnowledgeGATE पर। एंड फाइनली इस वीडियो में बात करेंगे Kruskal algorithm के बारे में। सो algorithm बहुत शानदार है और मैं कोशिश करूंगा बड़ा इंटरेस्टिंग तरीके से आपके सामने प्रेजेंट करूं। So it was represented by Bernard Joseph Bernard Kruskal, है ना, जिनके नाम पे ये है। It is an idea of greedy approach. अब ये काम कैसे करता है, एक्चुअल रियल आइडिया क्या है। देखो दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है sir, algorithm step by step execute कैसे होता है, क्वेश्चन कैसे सॉल्व होता है, दोनों बातें बताऊंगा। क्वेश्चन कैसे सॉल्व होता है, एक्चुअल आइडिया क्या है, एग्जैक्ट इंप्लीमेंटेशन कैसे करना है, दोनों के बारे में। Then obviously the time complexity उसे कैसे भूल सकते हैं। देन कंक्लूजन, अल्टीमेट कंक्लूजन हमारा क्या निकलेगा, एंड देन होमवर्क क्वेश्चन। तो बहुत सारी बातें डिटेल में लेके जाने वाला हूँ। जैसे मैंने आपसे बोला है, पहली और आखिरी वीडियो होने वाली है Kruskal algorithm के बारे में, तो पाँच दस मिनट आपका लगेगा, एवरीथिंग विल बी सॉर्टेड। चलिए शुरू करता हूँ। फेयर इनफ। तो सबसे पहले थोड़ा सा बात कर लेता हूँ Joseph Bernard Kruskal. He was an American mathematician, statistician, computer scientist and psychometrician. मुझे पता नहीं क्या होता है। एक इंटरेस्टिंग फैक्ट मुझे मिला, मुझे लगा आप लोग के साथ शेयर करता हूँ। सो क्रुस्कल्स वर थ्री ब्रदर और तीनों के तीनों फाड़ू, मतलब इनके पापा का इंडियन होता है तो बहुत खुश होते हैं। सो मार्टिन डेविड क्रुस्कल एक और भाई थे, he was also mathematician, physicist, और इनका फंडामेंटल कंट्रीब्यूशन है मैथमेटिक्स में, ranging from plasma physics to general relativity, non linear to asymptotic analysis और ब्ला ब्ला ब्ला, पता नहीं कितना काम इन्होंने किया। तीसरे भाई William Henry Kruskal, again American mathematician, statistician, best known for his, कोई इन्होंने इक्वेशन बनाई होगी वेरिएंस वगैरह की, non parametric statistical methods and this. तो तीनों भाई तीनों फाड़ू। चलिए कोई बात नहीं, हम मुद्दे पे आते हैं। क्रुस्कल के एक्चुअल आइडिया क्या है। देखिए, क्रुस्कल प्लेज प्योरली ग्रीडी। अगर आपसे बोलूँ सबसे इंपॉर्टेंट अप्रोच क्या है कि ये इसको फर्क नहीं पड़ता क्या स्ट्रक्चर है क्या कहानी है, सबसे छोटे वेट से हमेशा उठाना है और काम करना चालू करना। तो आप देखो what is the smallest weight edge, सबसे कम वेट क्या है। इधर मेरे को सिक्स फाइव नजर आया, फाइव से कम कोई है क्या? फाइव से कम नहीं है। तो बीइंग प्योरली ग्रीडी, आई, क्योंकि मेरे को तो कम से कम वेट में सेटल करना है ना, तो मैं पिक करूंगा जिसका वेट मिनिमम होगा। फाइव ले लिया, और कोई है सर फाइव वाला? नहीं है। हाँ आई एम सॉरी, फोर भी तो था सर। तो सबसे पहले लिया फोर, है ना, कोई थ्री ना दिख जाए बेइज्जती हो जाएगी, नहीं। चलिए पहले सबसे पहले फोर है, देन फाइव है, कोई और है फोर वाला है, फाइव वाला नहीं है, देन सिक्स वाले मेरे को बहुत सारे नजर आ रहे हैं। So try to take maximum number of six. ये एक सिक्स वाला इधर आया, this is also six, and now you see this is six, but इसको नहीं ले सकते बिकॉज जैसे ही आप इसको लेंगे साइकिल बनेगा। तो अप्रोच क्या है, मिनिमम वेट के हिसाब से आगे बढ़ते जाना टू द इंक्रीजिंग ऑर्डर। अगर बीच में कहीं भी ऐसा इंस्टेंस आए कि साइकिल बने, उसको अवॉइड करना है, अदरवाइज बढ़ते जाना है तब तक तब तक हमारा क्वेश्चन सॉल्व ना हो, तब तक ये पूरा का पूरा ट्री कनेक्टेड ना हो जाए बेसिकली। तो six is done, I think अभी सिक्स कोई नहीं बचा। Now come seven, so this seven I can take, I think कोई साइकिल नहीं बना।
This seven I think I can also take, कोई साइकिल नहीं बना। और कोई सेवन है क्या? और कोई सेवन नहीं है। Now what about eight? ये एट नहीं ले सकता, that will lead to a cycle. ये एट ले सकता हूँ, हाँ, this eight I can take and I think that will be all. देखो ग्राफ कनेक्टेड हो गया क्या? जी हाँ कनेक्टेड है। इसके आगे अगर आप चलना भी चाहो कि सर हमने देखा ही नहीं, हम तो चलते जा रहे थे, कोई टेंशन नहीं है। जैसे ही कनेक्टेड होगा आगे आप जो भी एज ऐड करोगे that will lead to a cycle. तो ये है सर क्रुस्कल अप्रोच, इतनी आसान। मतलब अगर आप कॉमन सेंस से भी सॉल्व करें तो मुझे पता नहीं, अब देखिए रेस्पेक्ट है कि उनके नाम से पब्लिश्ड है, but that is kind of a common sense idea, कोई भी सॉल्व करेगा तो ऐसे ही करेगा। तो मैंने इसे अपने हिसाब से लिखा है, सबसे छोटा उठाने का, सबसे मिनिमम एज वेट वाला एज उठाने का, साइकिल बने तो भगाने का, साइकिल होगा तो उसको इग्नोर कर दो, और जब तक ग्राफ कनेक्ट ना हो चलते जाने का। दोबारा ट्राई करें, इस पर ट्राई करो, वीडियो पॉज करो, ट्राई करो। सबसे छोटा वेट उठाने का यू पिक टू, सबसे छोटा वेट उठाने का you pick four, then you pick five, then you pick seven, सबसे छोटा वेट उठाने का then you pick ten, cycle बने तो भगाने का, इस टेन से साइकिल बनेगा इसको भगा दो सर, है ना। So this is done, this is done, and then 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 इससे साइकिल बनेगा ना, हाँ इससे साइकिल बनेगा। उसके बाद इन सब में कोई एक कनेक्शन मेरे को बनाना पड़ेगा, तो let me pick this twenty two, I think everything is connected और क्वेश्चन सॉल्व हो गया। बाकी आप करते जाओगे, अटेम्प्ट करोगे, that will lead to a cycle. So you have a minimum spanning tree. तो I think exact idea clear है। अब बात करता हूँ, अब बात करता हूँ, ये एक मैंने you know यहाँ पर कोशिश की है एक जी I F देखने की। लुक एट दिस, ये भी वही दिखा रहा है। सबसे पहले सबसे छोटा वेट उठा लिया, देन ये टू वाला पिक कर लिया, थ्री वाला पिक कर लिया, फोर करेंगे तो साइकिल बनेगा, तो ये पाँच वाला उठाएंगे, एंड देयर यू सी ये पूरा का पूरा मिनिमम spanning tree नजर आने लगा। सेम आइडिया है, है ना, तो कोई नई बात नहीं है। Now let's come to exact implementation. अगर आप सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व करना चाहते हैं इस पार्ट को स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इंटरेस्टेड हो ध्यान से देखिएगा, बिकॉज यहाँ मैं एग्जैक्टली बात करने वाला हूँ how this Kruskal is actually executed. Yes, so A B C D E F G ये सबका सब आपके पास है। Now let's go one by one. Step number one, let me say मैं ये मैं एग्जैक्ट कोरमैन वाला आइडिया यूज कर रहा हूँ, क्योंकि अलग अलग you know market के अंदर वेरिएशंस हो सकते हैं, बट जो कोरमैन में लिखा है that is standard. So let me say my solution is a, बाद में देखो मैं ए ही रिटर्न करूंगा, तो मैं इनिशिएट कर रहा हूँ फाइव से, and I am initiating a loop for each vertex v which belong to vertex set of a graph, do make set v. Now what is this make set? So this is a kind of a symbolic function जो आप ये मान के चलो कि यहाँ पर जितने भी vertices है ना, how many vertices are there? I think seven vertex are there. हर किसी को इंडिविजुअली एक ट्री मानने लगेगा। Can can there be a vertex with a, uh, can there be a tree with a single vertex? हाँ हो सकता है, अभी एक ही है तो क्या बोलेंगे, हो सकता है। तो बेसिकली इसका एग्जीक्यूशन का तरीका अलग है, ये सबको अलग अलग ट्री मानेगा और फिर दो ट्री को कनेक्ट करता जाएगा, ये अप्रोच है।
हाँ, तो ये बहुत डिफरेंट है जब हम क्रुस्कल को इमेजिन करते हैं, इसलिए मैंने आइडिया पहले अलग बताया, अब algorithm बता रहा हूँ, तो हम इस तरह की बातें नहीं करते, but that is how the execution take place. अगर algorithm के हिसाब से चलेंगे स्टेप बाय स्टेप तो वो कुछ ऐसे काम कर रहा होता है। Yes, now it says sort the edges of E into non decreasing order of their weights. Non decreasing मतलब अगेन इंक्रीजिंग ऑर्डर, या तो बराबर है या तो इंक्रीजिंग, है ना। तो वो मान लीजिए थ्योरेटिकली कोई, अच्छा ये मजे की बात है, क्रुस्कल ये बोल भी नहीं रहा कि ये वाला एल्गो यूज करो, आपका मन है by you know merge sort use करो, हीप सॉर्ट यूज करो, जो करना है आपको करो, है ना। तो you sort them and now I take each edge one by one again in the increasing order of their weight, क्योंकि मैंने अरेंज कर लिया। And now there is one more function which is called find set. Now what is find set? Find set एक फंक्शन है जिसको आप अगर किसी वर्टेक्स पे रन करेंगे ना, उस वर्टेक्स से जो जो वर्टेक्स रीचेबल होगा that will be the result, उसको बोलेंगे फाइंड सेट। उस वर्टेक्स से जो जो वर्टेक्स रीचेबल होगा that is called find set. For example last video में हमने क्वेश्चन ट्राई किया था, look at this, suppose this is this is not a connected graph. अगर मैं जी पे फाइंड सेट रन करूंगा तो बस आ क्या आएगा, एच आएगा, आई आएगा, जे आएगा, बाकी सब नहीं आएगा, है ना। ये है फाइंड सेट। ठीक है सर, समझ गए फाइंड सेट क्या होता है। अब ये एग्जीक्यूट कैसे करेगा देखते हैं। तो सबसे पहले क्या बोल रहा है, सबसे मिनिमम एज बताओ कौन सा है। सर मिनिमम एज ये टू वाला है ना, तो ये फाइंड सेट रन करेगा बी पर और ई पर। अभी मैं इसको पूरा ग्राफ नहीं मान रहा, मैं ये मान रहा हूँ बी अपने आप में एक वर्टेक्स है, ई अपने आप में एक वर्टेक्स है। तो बी का फाइंड सेट सिर्फ बी आएगा बिकॉज बी से फिलहाल कुछ रीचेबल तो है नहीं, और ई का फाइंड सेट सिर्फ ई आएगा। क्या दोनों के फाइंड सेट सेम है? नहीं नहीं, उसका फाइंड सेट बी है, इसका फाइंड सेट ई है। अगर सेम नहीं है तो क्या करना है, you consider this edge. A आपका सॉल्यूशन था ना, सॉल्यूशन में इसको यूनियन कर लो। सो, अब ये एज मैं इंक्लूड कर रहा हूँ। अभी आप समझो कि फाइंड सेट का गेम क्या है। और ये एक सिंबॉलिक फंक्शन अगेन यूनियन, बस ये बताने के लिए कि अब इन दोनों को मैं सिंगल तरह से ट्रीट करूंगा। Now B and E are no two separate, they are they are two vertex connected by this edge. Idea ये है कि अगर दो वर्टेक्स पहले से कनेक्टेड होंगे ना, उनके बीच में कोई ना कोई रास्ता होगा, उनका फाइंड सेट सेम आएगा बिकॉज पहला दूसरे तक या दूसरा पहले तक पहुंचेगा। अगर दो का फाइंड सेट सेम आएगा यानी कि वो कनेक्टेड है। अगर वो पहले से कनेक्टेड है किसी और रास्ते से और फिर मैं वहां पर एक एज लगा दूंगा तो क्या बनेगा सर, साइकिल नहीं बन जाएगा। For example look at this, ये एक ग्राफ है ए बी सी डी और ये एक एज है जो मैं सोच रहा हूँ कि इंक्लूड करूं। अब आप मुझे बताओ what is find set of A? Sir it is A D C B, चारों आएंगे क्योंकि सब रीचेबल है। फाइंड सेट मतलब मुझसे कौन कौन रीचेबल है। What is find set of B? फिर भी चारों आएंगे। तो अब क्योंकि दोनों का फाइंड सेट सेम है, इसका मतलब दोनों के बीच में कोई ना कोई कनेक्शन है। और अब अगर मैंने एक एज लगा दिया तो साइकिल नहीं बन जाएगा। ये आइडिया है सर। तो फाइंड सेट दरअसल एक ट्रिक है जो हमें मदद करती है डिटेक्ट करने में कि क्या इस एज को इंक्लूड करने से ग्राफ में साइकिल तो नहीं बन रही। बस ये अंडरस्टैंडिंग है। यस, अब अगेन अगला एज बताओ मिनिमम वेट वाला। <coughs> एक्सक्यूज मी, टू के बाद थ्री ले लेते हैं। Now you take this three.
हाँ, अब आप मुझे बताओ, जब मैं थ्री लूंगा, what is find set of A? Sir A only. What is find set of C? C only. I can take this edge, no no problem. Yes, next देखते हैं, अगला थ्री है ना, क्योंकि मैं ले रहा हूँ नॉन डिक्रीजिंग ऑर्डर में, यानी कि इंक्रीजिंग ऑर्डर में। What is find set of E? Now find set of E is B C, क्योंकि वो कनेक्ट हो चुका है तो भी बी भी आएगा। What is find set of F? It is F only. इसका मतलब अगेन ये दोनों कनेक्टेड नहीं है, मैं बिना डरे ये एज ले सकता हूँ। हाँ, देन अगला नंबर फोर का है, what is find set of F? It is B E F. What is find set of G? It is only G. Again I can make this connection, no problem. अगला नंबर इस फोर का है, what is find set of C? It is A C. What is find set of B? It is B E F and G. Again different है, I can take that edge also. मैंने कोई छोटा एज मिस तो नहीं किया? नहीं, आई थिंक अभी लगभग सब कुछ इंक्लूड कर लिया गया, अब ये बीच वाला ही कनेक्शन देखना, कोई बात नहीं। अगला नंबर किसका है? फोर के फाइव का ना, let me take A B. What is find set of A? It is A B C E F G. What is find set of B? It is B C A E F G. मुझसे जो जो रीचेबल है दोनों का फाइंड सेट सेम है, यानी कि ए और बी में पहले से रास्ता इसको एज इंक्लूड करूंगा तो साइकिल बनेगा। Let me ignore this. Same logic यहाँ पे, ई और जी का फाइंड सेट निकालोगे बाहर जाएगा, डी और सी का निकालोगे सी में सब आएगा, डी में कोई नहीं आएगा। So you also take the edge and I think that will be all. Graph बन गया। इसके बाद भी आप इन सिक्स इन तीनों पे ट्राई करोगे तो सबके फाइंड सेट सेम आएंगे, nobody will be included. So काम वही हुआ है, सबसे छोटे एज वेट को उठाना और आगे बढ़ते जाना है। बट जो एग्जीक्यूशन है फाइंड सेट, सबसे पहले make set, find set, union, बच्चे पढ़ के बड़े कंफ्यूज हो जाते हैं, बट आई होप अभी आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। मेक सेट सिर्फ एक थ्योरेटिकल आइडिया कि मैं हर वर्टेक्स को इंडिपेंडेंटली ट्रीट करूंगा। फाइंड सेट एक आइडिया उस वर्टेक्स से कौन कौन फिलहाल रीचेबल है, और यूनियन दो ट्री को काइंड ऑफ मैंने मर्ज कर दिया ताकि अगली बार अगली इटरेशन में जाने से पहले I can take consider them a single idea. Now next come is, <laughs> आप सोच रहे हैं क्या मैं ले आया, next idea is time complexity. See ज्यादातर केस में when you check out the exam ना, वेदर इट इज यूनिवर्सिटी एग्जाम और प्लेसमेंट और प्लेसमेंट्स और even you know competitive exams, graph के केस में ना लोग बड़ा हिचकते हैं टाइम कॉम्प्लेक्सिटी पे बात करने पे, एग्जामिनर भी नहीं अवॉइड करता। क्यों? देखो फॉर एग्जांपल सपोज सॉर्टिंग है, बहुत आपको क्वेश्चन मिलेंगे ना सॉर्टिंग पे, इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऐसा है, इसका कम, इसका ज्यादा, इसका क्यों कैसा, ये कहानी इधर इसलिए नहीं मिलते सर। ग्राफ का जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है ना वो डिपेंड करता है कि आप ग्राफ इंप्लीमेंट कैसे कर रहे हैं। तो ग्राफ इंप्लीमेंटेशन आप मैट्रिक्स से कर रहे हैं, Data Structure में हमने बात की, आप लिंक लिस्ट के थ्रू कर रहे हैं, and you know there can be different different idea all together. So because of all these issues ये एग्जैक्टली बोलना बहुत मुश्किल होता है कि एग्जैक्ट टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो, होगी in the worst case. So you can go to entire discussion, code तो मैंने आपको ऑलरेडी डिस्कस करा दिया, I can just pin point the important idea in general. There you see Order of log E E, यानी कि E is the number of edges is the time complexity in general, क्योंकि हम मानते हैं कि जो नंबर ऑफ एजेस हैं हर वर्टेक्स से हर वर्टेक्स तो कनेक्टेड होगी नहीं, so in general it seems like this. बाकी अगर आप चाहें तो इसको ई लॉग वी भी बोल सकते हैं। So either you say it is E log E और you say it is E log V. Now this is kind of most, what should I say, most efficient implementation, जब जो भी सही तरीके से इंप्लीमेंट होना था अगर वो सब आप करके कंसिडर करके इसके ऊपर काम करो, है ना। एक और बेसिक आइडिया है यार, बीच में सॉर्ट आपने किया है, एक लाइन देख लो, सॉर्टिंग किया है। अभी सॉर्टिंग करने में आप जानते हो एन लॉग एन से ख-, कम, कम खर्चा हो नहीं सकता, आइदर द मर्ज सॉर्ट और द हीप सॉर्ट, बाकी सब तो एन स्क्वायर भागते हैं, तो ई लॉग ई तो यहीं भाग गया ना, ई लॉग ई का खर्चा तो यही हो गया। तो पूरी complexity is the kind of complexity of the sorting only sir, this is the idea. तो आई होप क्रुस्कल का पूरा अप्रोच आपको क्लियर हुआ होगा। Then you have a homework question and bingo, this time मैंने सोचा कुछ अलग पूछता हूँ। Bernard, Joseph Bernard Kruskal has how many brothers? Because brothers की स्टोरी बड़ी इंटरेस्टिंग थी, मैंने बताई थी। तो टोटल ब्रदर मत बताना, जोसेफ के कितने ब्रदर है ये बताना, कभी कंफ्यूजन हो जाए आंसर में, फिर वहाँ लड़ाई होगी कमेंट सेक्शन में। सर पढ़ाई की वीडियो इंटरनेट पर खो जाया करती हैं, इस तरह के प्रयास धूमिल ना हो, इसके लिए वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, कमेंट करिए और मुझे पूरी टीम को मोटिवेशन करिए, मोटिवेट करिए सर कि हम इसी तरह का कंटेंट आगे भी आपकी सेवा में यहाँ पे लाते रहें। यस, भगवान आप सभी को खुश रखे। जय हिंद, जय भारत।